हेलो दोस्तों महिमरान आप देख रहा हूँ वह एलेटिकल तो आज की यह एनिमेशन वीडियो थर्ड पार्ट है जिस किसी ने भी फर्श पार्ट और सकेंड पार्ट नहीं देखा होगा तो लिंक में इने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है जाके वहाँ पे देख सकते हैं सारे यहां पे जो जूमर सारे लाइन्स हैं इसको अनिमेशन करेंगे किस तरह से अनिमेशन करते हैं यही सिखते हैं दोस्तों सबसे पहले यहां पे सेलेट करके अनिमेशन में जाना यहां पे बहुत सारे जो एलिमेंट्स हैं जैसे कि जो भी आपरेटिंग होता है उस तरह करके लिए हैं यहां पर बहुत सारे करें में यहां पर बहुत सारे करें में ओप कर सकते हैं इस दोस्तों AUDकर दोस्तों सब्सक्राइब कर सकते हैं Wikipedia तो दिखें बहुत सारे यहां पे अनिमेटेट यहां पे बहुत सारे आइकॉन से तो हमें जो पसंद आए वो यहां पे सेलेट कर सकते हैं तो हमें नार्मली यही पे इस तरह का सेलेट कर देंगे और यहां पे टाइमिंग को इसके टाइमिंग को सेट कर लेंगे दोस्तों एक नीट पे रख दिया है हमने तो सकेंड जो है हम यहां पर दोनों फ्यान को एक ही साथ में अनिमेट करेंगे तो यह इसे भी इसी तरह से नीचे से उपर जाने के लिए डाइमिंग को सेट कर देंगे दोस्तों और हमारे यहांपे लाइट्स है तो हम चारों लाइट्स को एक ही साथ ऐनिमेट कर देंगे तो यह देख सकते हैं किस तरह से अपड़ कर सकते हैं और चाहिए तो बी कर सकते हैं दोस्तों और देखिए यहां पर मैं सभी को एक मिनिट का टाइमिंग दे रहा हूं ताकि प्रॉपरली यह आपरेट हो जाए और भी थोड़ा टाइमिंग ज्यादा होना तो इसको बड़ा सकते हैं और घटा भी सकते हैं लेकिन वीडियो बहुत फा तो यहां पर देख सकते हैं अनिमेशन का इस तरह से अनिमेशन सारे और यहां पर नंबर्स दिखाई देंगे दोस्तों फर्स नंबर सेकेंड नंबर जो भी अनिमेशन किया होता है उसको नंबर्स आ जाएंगे और वो उतने नंबर पर ही वो काम करेगा जैसे के नंबर वन नंबर 2, नंबर 3, आनिमेशन इस तरह से करते हुए जाना है हमें जो नंबर जो पहले दिखाना है आनिमेशन में उसको पहले आनिमेट करना पड़ेगा दोस्तों जो CityRailWise इसी तरह से हमें यहांपे काम करना पड़ेगा देखें हमारा एक नंबर का जूमर हो गया इसी तरह से उबर से हम सारे के सारे अनिमेशन करते हुए नीचे के और आ रहे हैं और यहाँ पर जो MCB का हो गया अभी TV क्याबनेट का भी अनिमेशन करना पड़ेगा तो यह तो हो चुका है अनिमेशन यहाँ पर देखे यहाँ जो है यह animation चक्क करने के लिए जो हमारा laptop या PC में जो यह 5 जो रहता है यह 5 को हमें प्रस करने पर यह complete animation यहां पर दिखाई देता है तो इस तरह से यहां पर हम चक्क कर ले रहे हैं animation हमारा बॉराबर काम प्रॉपर्ली वर्क हो रहा है या नहीं जो हमने animation को जिस select किया होता है वही हमारा motion में रहता है बाखी का कोई motion नहीं रहता तो हमें यह अच्छे से set करके यहां पर यफवाई को प्रस करके मौउज में क्लिक करने पर animation operating होएगा और साथी साथ हमें screen recorder जो है हमारा उसको हमें on करके animated करना है दूस्तों यह पूरा animated करने के बाद video create करने के लिए हमें यहां पर जो हमारा powerpoint है इसको open कर लेके हम यफवाई प्रस करके जो हमारा screen है बड़ा हो जाएगा और उसके बाद mouse या जो हमारा keyboard रहता है keyboard में जो right left up down जो button से वो भी click करने पर यह animation जो है आता रहेगा हमारा screen जो है record होता रहेगा दोस्तों और बहुत सारे वक्त गड़बड हो जाता है जो हमें number one पर जो animation रखना था वो number three पर चला जायता है जैसे के भूलके हम बाद में select कर देते हैं उसको भी हम यहां पर alter कर सकते हैं animation को number one पर लेके आ सकते हैं number five वाला number one पर लेके हैं number one वाला number eight पर भी ले जा सकते हैं ऐसा कोई दिकत नहीं है आराम से यह एक बार एक से दो बार वीडियो देखने से यह अच्छे से समझ में आ जाएगा दोस्तों और बारीकी से वीडियो को देखें और समझने की कोशिश कीजिए तो अच्छे से समझ आ जाएगा ये किस तरह से animation वीडियो करते हैं तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें शेयर करें दोस्तों हम बहुत मحनत पढ़ के ये जो वीडियोस हों क्रियेट करते हैं और इसमें बहुत टैम लग जाता है एक वीडियो बनाने में 3-4 दिन तो लगी जाता है दोस्तों वीडियो को लाइक करें कोई भी डोटस हो तो कमेंट करके पूस सकते हैं दोस्तों और अच्छे से दिहान से देखिए स्किप करकर के देखे तो वीडियो कुछ भी समझ नहीं आएगा और बहुत सारे जो में में पाट्स हैं वो मिस हो जाएंगे दोस्तों किस तरह से आनिमेशन करना है ध्यान से देख सकते हैं करता है तरह से अच्छे साथ हैं अमें बहुत करता हैं झाल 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 झाल